Good morning everyone. नई सुबह में नए सूरज के साथ और सूरज की नई नई किरणों के साथ आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे channel में। हमारे जीवन में हर दिन सुबह होती है एक नई उम्मीद के साथ में, एक नई उम्मीद की किरण के साथ में। जो चीज़ें हमारी रह जाती हैं तो हम अगले दिन से फिर उम्मीद लगाते हैं कि हमारा ये काम आज पूरा हो जाएगा। तो एक उम्मीद ही है जिस पे पूरी दुनिया टिकी है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए ये बिल्कुल सुबह सुबह का समय है और सूरज भगवान जो है तुरंत अभी निकल ही रहे हैं। और आज मैंने इस चीज़ को मिस बिल्कुल भी नहीं किया। मैं जैसे ही मेरी आँख खुली मैंने सबसे पहले इसको रिकॉर्ड किया, क्योंकि अगर जैसे घर के कामों में लग जाओ ना तो ये चीज़ किसी के लिए रुकती नहीं है और समय बीत जाता है, कब सूरज भगवान ऊपर आ जाते हैं पता ही नहीं चलता। तो मैंने पहले से ही सोच के रखा था कि ये व्यू जो है मुझे अपने कैमरे में कैप्चर करना है। तो सुबह सुबह उठकर मैंने सबसे पहला काम यही किया। और यहाँ पर हमारे आंगन में जो है ये अपने मन से तुलसी जी उगी हैं और ये हमारे घर के बाहर का व्यू है। यहाँ पर देखिए ये मंदिर है, तो यहाँ पे डेली जो है नहा के आसपास के लोग सभी लोग यहाँ पे पूजा करते हैं, जल चढ़ाते हैं और बहुत ही अच्छा लगता है। और यहाँ पे देखिए भैंसें जो हैं इनको चारा डाल दिया गया है, ये सब अपना मतलब दूध दे चुकी हैं और इसके बाद चारा खा रही हैं। तो ये हमारी भैंसें नहीं हैं, ये पड़ोस में जो लोग हैं उनकी भैंसें हैं। और ये मैं सिर्फ व्यू दिखा रही हूँ आप लोगों को। और इसके बाद जो है मैंने बाहर की चीज़ें रिकॉर्ड की, फिर शुरू हो जाता है हमारा morning routine. तो यहाँ पर देखिए अभी जो है रात में किचन वगैरह साफ़ नहीं किया गया था, तो अभी मैं जो है गैस को थोड़ा साफ़ कर ले रही हूँ। तो सबसे पहले मैंने जो है कपड़े, सूखे कपड़े से इसको पोंछ दिया था। उसके बाद जो है कपड़े को गीला करके और अच्छे तरीके से साफ़ कर लिया है। तो यहाँ पर मैंने एक बार साफ़ कर लिया है, फिर से दोबारा कपड़े को धुल करके और दोबारा से मैं एक बार अच्छे से क्लीन कर रही हूँ यहाँ पे, जिससे जो फाइनल वाली क्लीनिंग है वो हो जाए। तो पूरा किचन हमारा साफ़ हो गया है। और इसके बाद मैं आप लोगों को यहाँ पे एक बहुत ही अच्छी सी चीज़ दिखाने वाली हूँ। तो वो जो है ये है, ये देखिए, ये छोटी सी, इसको डेहरी बोलते हैं गांव में, छोटी सी है। इसके अंदर हमारी अम्मा जो है चावल रखती है, जो डेली चावल बनते हैं वो चावल रखती है साफ़ करके इसके अंदर। और यहाँ पर मैंने पूरा किचन जो है साफ़ कर दिया है। उसके बाद जो है आगे का काम करेंगे। तो यहाँ पर मैं जो है पुदीना तोड़ रही हूँ। ये क्लिप जो है पहले की है, मतलब आज के दिन की नहीं है।
और आज हमारे यहाँ बनने वाले हैं बहुत ही टेस्टी टेस्टी पकौड़े। तो उसकी रेसिपी मैं आप लोगों के साथ में शेयर करूँगी, आप लोग लास्ट तक वीडियो देखिएगा। तो अभी जो है कुछ लोग उठे नहीं हैं, वो लोग उठेंगे, नहाएँगे, धोएँगे, फ्रेश होएँगे। और तब तक जो है जब तक सब लोग जगेंगे तब तक मैं भी नहा धो के फ्रेश हो जाऊँगी। उसके बाद जो है चाय बनेगी और फिर पकौड़े बनेंगे। तो यहाँ पर मैंने देखिए पुदीना तोड़ लिया, ये हमारे आंगन में ही लगा हुआ है। और धनिया, पुदीना और ये सारी चीज़ें डाल के चटपटी सी चटनी बनेगी। तो फ्रेंड्स देखिए सब कुछ रेडी हो गया है और यहाँ पर मैं नहा धो के रेडी हो गई हूँ। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे आलू रख रही हूँ बॉयल होने के लिए, क्योंकि ये जो है आगे हमें काम आने वाला है। तो कुकर में मैंने आलू रख दिया है, इसको रख देंगे बॉयल होने के लिए। और जब तक हमारे आलू बॉयल हो रहे हैं तब तक एक साइड देखिए हमारा दूध भी गर्म हो रहा है। और ये पुदीना जो मैंने तोड़ के रखा हुआ था और ये है घर की खटाई, तो इसको भी भिगो दिया था थोड़ी देर पहले जिससे ये थोड़ी सॉफ्ट हो जाए। और इसके बाद जो है इसकी चटनी बना लेंगे। तो यहाँ चटनी जो है अम्मा बना रही है, मैंने नहीं बनाई है। इसमें जो है धनिया नहीं डाला है, लेकिन ये पहले मतलब एक दिन पहले की क्लिप है तो मैंने इसमें ऐड कर दी है। और आज जो बनी थी चटनी उसमें धनिया, पुदीना और खटाई है और हरी मिर्च है और नमक है और थोड़ा सा लहसुन है। तो इन सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से बारीक पीस लेना है। बस हमारी चटनी जो है बन के तैयार हो जाती है चटपटी सी और बहुत ही अच्छी लगती है पकौड़ों के साथ में, तो बहुत मज़ा आता है खाने में। आप लोग ट्राई करके देखिएगा। अगर आपके पास सूखी पीसी वाली खटाई नहीं है तो आप आमचूर डाल सकते हैं इसके अंदर और बस इसको थोड़ा गीला कर लेना है। तो आलू हमारे बॉयल हो गए हैं, तब तक ठंडे हो रहे हैं जब तक जो है ये हैं हरी वाली मिर्चें, तो इनको जो है अच्छी तरीके से धुल के साफ़ करके और जो इसमें चीरा लगा लेना है। तो मिर्चों को मैंने एक साइड रख दिया है उसमें चीरा लगा करके। और मिर्ची के पकौड़े के साथ में बनेंगे कद्दू के फूल के पकौड़े। तो यहाँ पर देखिए मैंने जो है कद्दू के फूल भी ले लिए हैं खूब सारे, और ये भी क्लिप एक दिन पहले की है, मैंने इसके अंदर ऐड की है। तो फूलों को ले करके और जो है इनको साफ़ कर लेना है, ऊपर का हिस्सा और नीचे का हिस्सा काट के निकाल देना है। उसके बाद जो है पानी से इसको धुल के और साफ़ कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने इसीलिए ये क्लिप डाली ताकि आप लोग को समझ आए कि कद्दू के फूल के पकौड़े कैसे बनते हैं। वैसे इसका मैंने सेपरेट वीडियो बना रखा है, तो आप लोग अगर देखना चाहें तो देख लीजिएगा। और यहाँ पर मैंने आलूओं को अच्छे से मैश कर लिया है। उसके बाद इसमें डाला है नमक, थोड़ी सी हींग, हल्दी, अदरक लहसुन मिर्ची का पेस्ट, थोड़ी सी अजवाइन, और ये जो हमने खटाई की चटनी पीसी है ना खाने के लिए, वो भी मैंने इसके अंदर थोड़ा सा ऐड कर दिया है। इससे क्या होता है, बहुत चटपटा सा मसाला रेडी होता है। और इसको जो अच्छे से मैश करके मतलब मिक्स कर लेंगे और इस तरह से पिट्ठी बना लेंगे। फिर हमें मिर्ची लेना है और मिर्ची के अंदर ये पूरी जो हमने स्टफिंग बनाई है अच्छी तरीके से दबा दबा के भर देना है इसके अंदर। और जब मसाला अच्छे से भरा होता है, मतलब आलू भरा होता है ना इसके अंदर अच्छे से, तो बहुत ही अच्छा पकौड़ा बन के तैयार होता है। और यहाँ पर देखिए मैंने जो है इसको काफ़ी सारी मिर्चों में भर लिया है, कुछ रह गई हैं तो जो है इसको हम भर लेंगे। और यहाँ पर मेरे पास ट्राईपोड नहीं है तो एक हाथ से रिकॉर्डिंग करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, तो आप इस चीज़ को इग्नोर कीजिएगा, वीडियो थोड़ा हिल रहा है। और यहाँ पर मैंने बैटर बनाने के लिए लिया है बेसन और थोड़ा सा नमक है, अदरक लहसुन का पेस्ट है, हल्दी है और ये है चावल का आटा। तो बाई मिस्टेक चावल का आटा हमारे पास थोड़ा ही था और आटा जो है गूँथ लिया गया था पूरी बनाने के लिए, तो इसीलिए मैंने गुठे हुए आटे को ही ले लिया इसके अंदर मिक्स करने के लिए। इससे हमारी पकौड़ियाँ जो है बहुत कुरकुरी बनती हैं। तो इन सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स करके और हमारा जो है इस तरीके से हमें बैटर चाहिए तो इस तरीके से बैटर रेडी कर लेना है। और जब बैटर रेडी हो जाएगा तो हमने जो मिर्चें भर के रखी हैं, आलू भर के, इनको इस तरीके से डिप कर करके और जो है गर्म ऑयल में डाल देना है। तो मैं यहाँ पे देखिए अच्छी तरीके से तीन चार मिर्चें डाल ले रही हूँ कि फटाफट से डलती जाएँ। और इधर मैंने तेल रख दिया था गर्म होने के लिए, तो हमारा तेल भी गर्म है। तो बस मिर्चों को बैटर में डिप करके और बस फटाफट से डालते जाना है। आँच को जो है बहुत तेज़ नहीं रखना है, मीडियम ही रखना है, तभी हमारे कुरकुरे से पकौड़े बन के तैयार होंगे। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने चार मिर्ची डाल दी हैं एक साथ। और इसके बाद जो इसको थोड़ा सा हम पकने देंगे एक साइड से, जब ये एक साइड से थोड़ा पक जाएगी तो इसको थोड़ा सा हिला दे रहे हैं, ये देखिए। और फिर जो है धीरे से इसको पलट देंगे। और जब भी आप पकौड़े या पूरी कुछ भी बनाते हैं, जैसे ऑयल में तलने वाला काम करते हैं, तो बहुत ही सावधानी के साथ काम करें, क्योंकि थोड़ी सी चूक जो है फिर आपको जो है नुकसान पहुंचा सकती है। बहुत तेज़ी से तेल जो छटक के ऊपर आ जाता है। और हम लोगों की तो आदत है, हम लोग तो अक्सर करते रहते हैं, तो हमें खैर इतना दिक्कत नहीं होती, हमारी आदत हो गई है। अगर कोई नया बना रहा है, जो पहली बार बना रहा है या सीख रहा है बनाना, तो वो थोड़ा सा इन सब चीज़ों का ध्यान रखें। कई बार हम लोग डेली करते हैं, उसके बावजूद जो है गलतियाँ हो जाती हैं और हम लोग जो है कहीं ना कहीं हाथ में जल जाते हैं, तो इसीलिए थोड़ा ध्यान से करना चाहिए। और देखिए पकौड़े हमारे बन के रेडी हो गए हैं, तो बस इसको जो है प्लेट में निकाल ले रहे हैं। तो एक बैच हमारा मिर्ची का पकौड़ा बन गया है और एक बैच अब हम ये फूल का पकौड़ा बनाएंगे। तो ये भी मैंने धुल के रखा हुआ था, तो बस फूल को लेना है, इस तरीके से बैटर में डिप करना है और बस तेल में डाल देना है। तो जो फूल के पकौड़े हैं उनकी कोई शेप नहीं होती, ये अपने हिसाब से ही शेप बना लेते हैं। तो देखिए बस बैटर में डिप कर कर के और डालते जाना है। और एक साइड से जब ये पक जाएगा तो जो है इसको हम पलट देंगे। और जब गर्मा गर्म पकौड़े बनते रहते हैं और खाने वाले लोग बैठे रहते हैं तो बहुत मज़ा आता है बनाने में भी और खिलाने में भी। तो बस हमारे यहाँ पकौड़े बनते जा रहे हैं और खाने वाले लोग खाते जा रहे हैं गरम गरम बढ़िया सा। और मुझे तो इस तरीके से बहुत अच्छा लगता है बना के खिलाने में, मतलब मुझे पर्सनली बहुत खुशी मिलती है इस चीज़ से। और आज तो हमारे घर में मेहमान भी हैं तो सबको दे रहे हैं पकौड़े बना बना के और सब लोग बढ़िया खा रहे हैं, चाय के साथ मज़ा ले रहे हैं। और यहाँ पर देखिए हमारे फूल के पकौड़े भी रेडी हो गए हैं, तो इनको भी निकाल के प्लेट में रख लेंगे हम। ये देखिए, और इसके साथ बनी है बढ़िया सी चटपटी सी चटनी, जिसको आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आप लोगों को बहुत पसंद आएगी। और देखिए फूल का पकौड़ा भी बन गया है तो बस सेम तरीके से हम मिर्ची के पकौड़े भी रेडी कर लेंगे। और फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आया हो, मेरा ये ब्लॉग पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलिएगा। channel पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन के साथ में, जिससे मेरे वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलेंगी और आप मेरी वीडियो पहले देख पाएंगे। तो यहाँ पर हमारे सारे पकौड़े बन के तैयार हो गए हैं, मैंने प्लेट में निकाल लिया है। और इसमें है मिर्ची का पकौड़ा, फूल का पकौड़ा और ये वाला जो है ना, ये मैंने टिक्की बनाई है। आलू का जो पिट्ठी बचा हुआ था उसी को गोल करके टिक्की बना के और बेसन में मतलब जो बैटर बनाया था उसमें डिप करके और इसको बना लिया है। तो ये भी खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। तो चलिए जो है फाइनली आपको प्लेट लगा के दिखा देते हैं। बहुत अच्छी पकौड़ियाँ बनी हैं और बहुत ही खाने में मज़ेदार भी थी। तो यहाँ पर मिर्ची के पकौड़े हैं, फूल के पकौड़े हैं और ये जो है आलू टिक्की है, जिसको हम Aloochop भी बोलते हैं। तो फ्रेंड्स, पकौड़े कैसे बने हैं वो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और इस दिन मैंने सुबह से लेके दोपहर तक का मतलब Morning से लेके लंच तक का सारा कुछ रिकॉर्ड किया था, लेकिन वीडियो बहुत लंबा हो रहा था तो मैंने दोनों थोड़ा अलग अलग कर दिया। और यहाँ पर हम लोगों ने चाय वगैरह पी ली है और काफ़ी देर तक खड़े होकर पकौड़े बना दें की वजह से थोड़ा सा थकान हो रही थी, तो मैंने जो है थोड़ा सा यहाँ पे रिलैक्स किया और उसके बाद बनाएंगे लंच। तो आप लोग जो है आगे का वीडियो ज़रूर देखिएगा, बहुत अच्छी सी रेसिपी मैं आप लोगों के साथ में शेयर करने वाली हूँ। और सारा कुछ मैंने खुद किया है इस मतलब लंच वाले वीडियो में, सारा कुछ मैंने खुद प्रिपेयर करके और फिर रेसिपी बनाई है, तो आप लोग ज़रूर देखिएगा। और मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching, bye bye.